हेलो गाइज, आपके अपने चैनल Share Market Stalker में आपका स्वागत है। सो गाइज, आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहां पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, इस वीडियो में बात करेंगे Siti Networks लिमिटेड। आज की कंडीशन की बात करें तो तीन रुपये सत्तर पैसे पर लॉक हो गया था लोअर सर्किट पे। एंड अगर मॉर्निंग की बात करें तो काफी फ्लक्चुएशन भी देखने को मिला। पूरा डिस्कशन इस वीडियो के थ्रू करेंगे, एग्जैक्टली अपडेट क्या है। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, तो एक लेटेस्ट अपडेट न्यूज मिस कर जाएंगे। तो आज के हाई की बात करें तीन सौ तीन रुपए अस्सी पैसे इसका आज का ये लो की बात करें तीन रुपए सत्तर पैसे इसका लोअर सर्किट है। एंड टोटली टोटली जो कि मॉर्निंग के बाद टोटली लोअर सर्किट पे लॉक हो गया था। एंड अगर बात करें बावन वीक हाई की तो पांच रुपए पचपन पैसे इसका बावन वीक हाई। लो की बात करें तो सत्तर पैसे इसका बावन वीक लो है। तो भाई सत्तर पैसे नहीं, जब आप वीडियो देखेंगे पुरानी वीडियो, वहां पर आपको ऐसे ऐसी वीडियो भी दिखेंगे जब इसकी वैल्यू करीब करीब चालीस पैसे के आसपास हुआ करती थी, तब भी मैंने बोला था कि इसमें एंट्री ले लेनी चाहिए। एंड एक रुपए के आसपास भी बोला था, डेढ़ दो रुपए, ढाई रुपए, तीन रुपए के आसपास भी मैंने बोला था। एंड अभी जो बाइंग है वो जो कि ऑफकोर्स साढ़े पांच रुपए को क्रॉस करके अभी डाउनफॉल इसमें देखने को मिला है। एंड पहले भी मैंने बोला था करीब करीब पांच रुपए के आसपास ये जा सकता है। एंड आने वाले टाइम में अगर लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से आप देखें तो गाइज ऑफकोर्स आने वाले टाइम में हो सकता है कि दस बारह रुपए के आसपास भी आपको देखने को मिले। एंड अगर बात करें इसके मैक्सिमम की तो मैक्सिमम भी देख लेते हैं करीब करीब जो कि सवा सौ रुपए के आसपास का शेयर हुआ करता था जब इसकी लिस्टिंग हुई थी मार्केट में। एंड अभी एट प्रेजेंट जो कि काफी अच्छी खासी क्वांटिटी मार्केट में मिल रही है। तो सबसे पहले हम इसके एनालिसिस की बात कर लेते हैं। तो जो आज वॉल्यूम ट्रेड हुआ है वो देख लेते हैं। तो वॉल्यूम कितना ट्रेड हुआ है, करीब करीब यहाँ पर जो कि पौने सड़सठ लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। एनएससी पे बीएसई की बात करें तो बीएसई पर भी तैंतीस लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। स्वॉट एनालिसिस की बात करें, चार स्ट्रेंथ है, आठ वीकनेस है, तीन अपॉर्चुनिटीज है, जीरो थ्रेट, अभी तक कोई थ्रेट इसमें नजर नहीं आ रहा है। एंड अगर बात करें फेस वैल्यू की तो एक रुपए इसकी फेस वैल्यू मार्केट में मौजूद है। मार्केट कैप की बात करें तीन सौ तेईस करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। बीस दिन के एवरेज वॉल्यूम की बात करें तो साढ़े सत्रह लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ लास्ट बीस दिन में। आज की बात करें नो डाउट की बाइंग भी हुई है, डंपिंग हुई है तो बाइंग भी की गई है। एंड अगर बात करें कल को छोड़ दें तो यहां पर लगातार लास्ट वीक में एक बेहतरीन बाइंग इसमें देखने को मिली थी। एंड गाइज अब भी बोलूं, सीधा सीधा बोलूं तो तीन रुपए से नीचे इसमें बाइंग कर सकते हैं, थोड़ा थोड़ा करके इसमें जो कि एंट्री ले सकते हैं। मैंने पहले भी बताया था कि तीन रुपए से नीचे इसमें वर्थ है, ऊपर थोड़ा सा यहां पर ध्यान रखें। एंड अगर बात करें सेंटीमेंट की, हंड्रेड परसेंट इसमें सिर्फ और सिर्फ होल्डिंग की का सेंटीमेंट इसमें नजर आ रहा है। एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें यहां पर फाइनेंशियल की तो क्वार्टरली रिजल्ट की बात करते हैं तो नो डाउट कि यहाँ पर स्टेबिलिटी बनी हुई है। तीन सौ पैंसठ करोड़ का यहाँ पर रेवेन्यू शो किया है दिसंबर क्वार्टर में। एंड अगर बात करें नेट प्रॉफिट की तो अभी भी कंपनी लॉस में है, इकसठ करोड़ का लॉस शो किया है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर लॉस काफी कम हुआ है but year on year jump भी देखने को मिला है। ईपीएस की बात करें तो यहाँ पर भी सिचुएशन करीब करीब सेम है। एंड अगर बात करें शेयर होल्डिंग की तो गाइज यहाँ पर जो कि प्रमोटर होल्डिंग है वो बिल्कुल स्टेबल है 6.1% के साथ लास्ट चार क्वार्टर में। एंड अगर बात करें एफआईआई की, एफआईआई की होल्डिंग में डाउनफॉल देखने को मिला है दिसंबर क्वार्टर में। एंड अगर बात करें डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की, तो यहाँ पर जो कि लास्ट होल्डिंग आई थी दिसंबर 2020 में 3.93% के साथ, एंड उसके बाद बिल्कुल फ्रेश आउट हो चुकी है, कोई भी होल्डिंग अभी तक नहीं आई है। एंड अगर बात करें पब्लिक होल्डिंग की, तो पब्लिक होल्डिंग में उछाल देखने को मिला है। नो डाउट एक अच्छा साइन नहीं बोल सकते इसको, बिल्कुल भी नहीं बोल सकते, क्योंकि जितनी पब्लिक होल्डिंग ज्यादा होगी चांसेस शेयर प्राइस के उतने ही ज्यादा होते हैं कि वो उसमें डंपिंग देखने को मिले, क्योंकि एक बड़ा इन्वेस्टर ही लॉन्ग टर्म के लिए होल्डिंग को बना के रख सकता है। तो गाइज एंड अगर बात करें यहाँ पर अदर्स की, तो अदर्स की होल्डिंग जो कि ऑलरेडी यहाँ पर जो कि जंप देखने को मिला है दिसंबर क्वार्टर में 0.01% के साथ। म्यूचुअल फंड की बात करें तो होल्डिंग यहाँ पर जो कि बिल्कुल जीरो है। फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें तो होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है। एंड अब बात करते हैं इसकी लेटेस्ट अनाउंसमेंट की, जो इवन जो लेटेस्ट अनाउंसमेंट की बात करें तो वो एग्जैक्ट वो एग्जैक्टली क्या है। सो गाइज यहाँ पर सबसे पहले हम इसके टोटल नंबर ऑफ शेयर की बात करते हैं, उसके बाद जो लेटेस्ट अनाउंसमेंट हुई है वो भी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखें इसके टोटल नंबर ऑफ शेयर, वो है सतासी करोड़, सवा सतासी करोड़ के आसपास वॉल्यूम जो कि मार्केट में ट्रेड हो रहा है, जिसमें से करीब करीब साढ़े पांच करोड़ के आसपास जो है प्रमोटर एंड प्रमोटर ग्रुप के पास है, रिमेनिंग पब्लिक के पास है, जिसमें F I I, D I I, other सब कुछ इसमें इंक्लूड है। तो गाइज यहाँ पर शेयर ज्यादा नहीं है। एंड अगर बात करें इसकी लेटेस्ट अनाउंसमेंट की, वो क्या है वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला जो अनाउंसमेंट अभी जो हुआ है वो विंडो ट्रेड, जो अभी जो ट्रेडिंग विंडो है उसका क्लोजर आ चुका है। It means कि हो सकता है कि यहां पर कभी भी डेट अनाउंस की जाए, यहां पर कभी भी जो कि फाइनेंशियल रिजल्ट की डेट अनाउंस की जा सकती है। जो लास्ट फाइनेंशियल ईयर अभी जो कि एग्जिट हुए, हुए हैं इससे, वो उसका अभी एग्जैक्टली रिजल्ट कैसा रहता है, सबसे बड़ा क्वेश्चन वही है। एंड उसका उस, उस जो अभी जो लास्ट क्वार्टर गया है उस क्वार्टर में क्या इसका जो इवन जो पार्टनरशिप हुई थी एनएक्सटी डिजिटल के साथ, उसका असर उस क्वार्टर में देखने को मिलेगा। तो ये सबसे बड़े क्वेश्चन है। तो वो क्वेश्चन अभी हो सकता है कुछ ही टाइम में, कुछ दिनों में वो भी क्लियर हो जाए। एंड दूसरी अनाउंसमेंट की बात करें तो एक लेटर जो कि एक अपडेट दी गई है, quarterly disclosures by listed com entities of default on payment of interest, repayment of principal amount on loans from banks, financial institutions and unlisted debt securities. तो यहाँ पर अगर रीपेमेंट करते हैं या फिर कुछ, जो कि ऑफ कोर्स सबसे बड़ा पंगा तो यही है कि डेप्ट बहुत ज्यादा है, एंड एक इवन जो कि इवन केस भी हुआ था, एक वीडियो के थ्रू मैंने आपको बताया था सिटी नेटवर्क को लेके, जो कि जी एंटरटेन का ही पार्ट है। तो गाइज ऑफ कोर्स एंड अगर बात करें पार्टनरशिप की तो काफी सारी पार्टनरशिप हुई है, एक्विजिशन भी हुई है, नए प्रोडक्ट भी लॉन्च किए हैं। तो कुल मिला के अपडेट चीजें अपडेटेड हो रही है इसमें। एंड हो सकता है आने वाले टाइम में एक बेहतरीन सिचुएशन में भी हो, अगर ये सेगमेंट अपना चेंज कर देगा तो हो सकता है एक बेहतरीन सिचुएशन यहाँ पर आपको नजर आए। नो डाउट कि यहाँ पर जो कि अगर बात करें केबल की तो केबल बहुत कम देखना पसंद करते हैं। हो जो नॉर्मली जो अभी है एट प्रेजेंट वो होटलों में या फिर ऐसी जगह में ज़्यादा यूज होते हैं। बट अगर ये इवन अगर बात करें इंटरनेट की तो इंटरनेट फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता है, बट इतना फेमस नहीं है। अगर ये सेगमेंट एक प्रॉपर एक डेडिकेटेडली इवन सेगमेंट चेंज करते तो हो सकता है एक बहुत बड़ा ब्रांड बन के आगे सामने आए, हो सकता है एक बेहतरीन सिचुएशन में यहाँ पर आपको नजर आए। एंड अगर बात करें एक्विजिशन की तो ई नेट एंटरटेन की बात करें, मेक बेला की बात करें या फिर न्यू ब्रांड की बात करें तो guys smart even smart setup box भी इसने लॉन्च किया था कुछ टाइम पहले। इवन काफ़ी रेजिग्नेशन भी हुई है, अपॉइंटमेंट भी हुए हैं। तो गाइज यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें इवन कंपनी में इंटरनली भी की जा रही है। तो गाइज कुल मिला के अभी जो कि तीन रुपए से नीचे इसमें अभी दोबारा से एंट्री ले सकते हैं। एंड होने इवन अगर बात करें शॉर्ट टर्म की तो हो सकता है ये पाँच, साढ़े पाँच, छः रुपए के आसपास आपको दोबारा से भी देखने को मिले, क्योंकि अभी मार्केट पर भी प्रेशर है, थोड़ा सा ये प्रेशर इवन इवन हटेगा, इवन चीज़ें स्टेबल होंगी, स्टेबलाइज होंगी, उसके बाद हो सकता है कि एक बेहतरीन सिचुएशन में हो। एंड अगर बात करें जो कि जी इवन जी में एक बड़ी यहाँ पर जो कि शेयर होल्डिंग जो कि इन्वेस्को की, जो जिसने कुछ टाइम पहले एक दो जो कि लास्ट में भी लास्ट वीक ही उसने कुछ शेयर भी डंप किए हैं जी एंटरटेन के कुछ मोर देन सेवन परसेंट के आसपास। तो ये भी एक इवन काफ़ी बड़ा थ्रेट है जो कि बोल सकते हैं अगर जी ग्रुप की बात करें। एंड ऑफ कोर्स गाइस तीन रुपए से नीचे इसमें बाइंग कर सकते हैं और एक बेहतरीन प्रॉफिट कमा सकते हैं। लॉन्ग टर्म में ऑफ कोर्स एक अच्छा खासा यहाँ पर गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके पास मौजूद है। So thanks lot for watching the video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.